दोस्तों, great author mister Robert Kiyosaki कहते हैं कि अमीर बनना काफ़ी हद तक अपने बॉडी को फिट बनाने जैसा है। जिस तरह से आपको अपनी बॉडी को फिट बनाने के लिए डेली कुछ डिसिप्लिन को फॉलो करना पड़ता है, आपको रेगुलर जिम जाना पड़ता है और अपने डाइट्स को मेंटेन करना पड़ता है, ठीक वैसे ही अमीर बनने के लिए भी आपको कुछ फाइनेंशियल डिसिप्लिन और कुछ हैबिट्स डेवलप करनी होती है। और जिस तरह हर एक आदमी चाहता है कि उसका शरीर फिट रहे, तंदुरुस्त रहे, बट इसके लिए जो जरूरी डिसिप्लिन है, जो जरूरी एक्शन है, जैसे कि सुबह उठना, वॉकिंग करना और यहाँ पे जिम ज्वाइन करना और अपने डाइट्स पे रेगुलर ध्यान देना, तो ये जो डिसिप्लिन है वो ज़्यादातर लोग फॉलो नहीं कर पाते हैं। और ठीक वैसे ही हर एक आदमी अमीर बनना तो चाहता है, बट उसके लिए जो जरूरी स्टेप है, जो फाइनेंशियल डिसिप्लिन मेंटेन करना और जरूरी एक्शन लेना, गोल सेटिंग करना और उसके ऊपर लगातार काम करते जाना, सेल्फ इंप्रूवमेंट करना, ये चीजें ज्यादातर लोग नहीं कर पाते हैं और इसीलिए ज्यादातर लोग यहाँ पे आगे नहीं बढ़ पाते हैं और अमीर नहीं बन पाते हैं। ये एक मेजर डिफरेंस होता है कि ज्यादातर लोग अमीर बनना चाहते हैं बट उसके लिए जो जरूरी स्टेप है वो नहीं ले पाते हैं। और इसके पीछे जो असली कारण है वो है हमारी एक मेंटेलिटी जो हम की आराम चाहते हैं। जी हाँ, हम सभी कंफर्टेबल लाइफ चाहते हैं। आमतौर पे कोई भी अगर आप किसी भी कॉमन आदमी से पूछे कि वो क्या चाहता है तो ज़्यादा कुछ लाइफ में नहीं चाहता है, वो चाहता है कि वो आराम से रहे। बट इसके लिए आराम से रहने के लिए बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है, जैसे कि बहुत सारे फाइनेंशियल मैटर्स है, अगर उसके वो सही नहीं है तो वो आदमी आराम से नहीं रह सकता। तो सबसे पहले अपने फाइनेंशियल कंट्रोल्स अपने हाथ में लेने होते हैं और अगर आप फाइनेंशियली फ्री हैं तभी आप यहाँ पे बेहतर तरीके से अपनी लाइफ को पीस ऑफ माइंड के साथ जी सकते हैं, आराम के साथ जी सकते हैं। बट यहाँ पे ज़्यादातर लोग अमीर बनने से पहले ही, वो अमीर बनने की शुरुआत में ही अपने आप को यहाँ पे comfort में रखते हैं और कोई भी तकलीफ वाला काम वो नहीं करना चाहते हैं। जैसे अगर कोई स्किल सीखने की बात हो, फॉर एग्जाम्पल पब्लिक स्पीकिंग हो या फिर अपना कम्युनिकेशन स्किल हो, सेल्स स्किल हो, तो इस तरह के स्किल को वो डेवलप ही नहीं करते हैं क्योंकि इसमें इफर्ट लगते हैं, मेहनत लगती है और ज़्यादातर लोग मेहनत से बचना चाहते हैं, आराम करना चाहते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपसे बस यही सिंपल मैसेज देना चाहता हूं कि अगर आप सच में अमीर बनना चाहते हैं, अपने फाइनेंशियल सिचुएशन को बदलना चाहते हैं, तो आपको इस आराम को त्यागना होगा, अपने comfort से आपको बाहर निकलना होगा और डेली कुछ न कुछ डिस्कम्फर्ट यानी कि ऐसे काम करने होंगे जिससे कि आप वो स्टेप पे आगे बढ़ सके जो कि अमीर बनने के लिए जरूरी है। और अमीर बनने के लिए जो भी जरूरी स्टेप है वहां पे आपको डिस्कम्फर्ट जरूर होगा, थोड़ी तकलीफ जरूर होगी जब भी आप कोई इफर्ट वाला काम करेंगे। बट आपको समझना यही है कि आपको लगातार इफर्ट, परसिस्टेंस दिखाते हुए अपने काम में लगातार इंप्रूवमेंट करते जाना है और जिस हद तक आप इंप्रूवमेंट करते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे, उसी तरह से आप यहाँ पे सफल बनते जाएंगे और अपने सपनों को पूरा कर पाएंगे। अदरवाइज अगर आप comfort के साथ जीना पसंद करते हैं और अमीर बनने से पहले ही आप आराम करना चाहते हैं तो आपके लिए अमीर बनना नहीं है, आप अमीर बनना भूल जाइए। अगर आप सच में आराम चाहते हैं तो आराम ही करिए, यहाँ पे अमीर बनना भूल जाइए। तो यही है इस वीडियो का मैसेज कि अगर आप सच में चाहते हैं कि आप अमीर बने, सफल बने, तो आपको अपने डिस्कम्फर्ट से बाहर निकलना होगा और, और जो भी जरूरी स्टेप है अमीर बनने के लिए, जो भी डिसिप्लिन मेंटेन करना है वो आपको करना ही होगा और प्रॉपर एक्शन लेने होंगे। जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आपको पॉजिटिव हैबिट्स और डिसिप्लिन एक्शन के साथ ही आपको काम करना होगा।
तो आई होप कि ये जो वीडियो है, जो लेसन आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।